Hey everyone and welcome to the PhysichemAcademy. तो आज मैं बात करूंगा CSIR NET physical science के पेपर को किस तरीके से आप अटेम्प्ट करें ताकि इजी रहे इस एग्जाम को क्रैक करना। देखिए, exam analysis is very very important है ना। बहुत बार मैंने जो पेपर दिए CSIR NET का तो बिना एनालिसिस के दिए, तो उससे होता तो ये है कि हमने सब पढ़ा होता है, हमें बहुत ज़्यादा चीज़ें आती है, बट एग्ज़ाम में जो चीज़ें आ रही होती है वो हम कहीं ना कहीं पे उसको लैक करते हैं, भूल जाते हैं या नहीं याद आता टाइम पे, या हम उस तरीके के क्वेश्चन की प्रैक्टिस नहीं करते हैं। तो इसलिए मैं आपको बहुत बार इस जोर दे के इस बात को कहना चाहूँगा कि please go through the three year last, मतलब 2019, 20, 21, 22 के जो 23 तक के जो पेपर है उनको एक बार गो थ्रू कर लो बहुत अच्छे से, तो तुम्हें पता चल जाएगा कि कौन से ऐसे टॉपिक्स है। ठीक है, केवल 19, 20, 21, 22 के पेपर देखो और उनमें से लॉन्ग आंसर पे जाओ और देखो कि कौन से टॉपिक से क्वेश्चन पूछा गया है। 2019 में लॉन्ग आंसर कहाँ से आया है, मैथमेटिकल के किस टॉपिक से आया है, क्या वही क्वेश्चन दो दोबारे आए हैं। तो तुम्हें 19, 20, 21, 22, 23 में अगर लिखोगे तो तुम्हें लगभग लगभग पाँच दस ऐसे टॉपिक मिल जाएंगे मैथमेटिक्स में जिसमें से क्वेश्चन आए हैं, उससे बाहर नहीं आए हैं। ऐसे ई एम टी, क्लासिकल, ठीक है, जितने मतलब है उनसे पता चल जाएगा। देखो तुम्हें पांच टॉपिक मैथमेटिकल के पता चल गए कि इनसे लॉन्ग आंसर क्वेश्चन आ रहे हैं। ठीक है, पांच क्वेश्चन तुम्हें क्लासिकल मैकेनिक्स के पता चल गए, पांच टॉपिक तुम्हें ई एम टी के पता चल गए, पांच टॉपिक तुम्हें क्वांटम के पता चल गए। अब तुम्हें पक्का पता है कि लॉन्ग आंसर जो है इन्हीं से आता है, इनसे बाहर नहीं आ रहा है, या तो रिपीट हो रहा है इन टॉपिकों से, पर आ इन्हीं से रहा है। तो इस तरीके से उन टॉपिक की भरपूर प्रैक्टिस कर लो। ठीक है, सॉलिड के अंदर मतलब सारे के सारे जो कि जितने के जितने आठ के आठ पेपर होते हैं सब में लॉन्ग आंसर किस टॉपिक से पूछे जा रहे हैं उनको लिख लो कि पाँच साल के अंदर इन्हीं टॉपिक से आया है, रिपीट हुआ है अगर इन टॉपिक से आया है तो। तो तुम्हें अब जो है एग्जाम में केवल वही टॉपिक पढ़ के जाना है, क्योंकि इतना कम समय बचा है कि हम कुछ नया पढ़ने बैठे हैं, वो not healthy for us. तो वो टॉपिक हम एक बार लिख लेंगे कि मुझे पांच टॉपिक ई एम टी के, पांच टॉपिक क्लासिकल के, ऐसे ही तुम्हें टॉपिक मिल जाएंगे चालीस पचास, उनको उनके क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, उनको पढ़ो अच्छे से, रिवाइज करो बार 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 बार, तो वो तुम्हारा लॉन्ग आंसर कवर करेगा। उनमें से अगर हमारे पास सात आठ मतलब आठ नौ भी क्वेश्चन फंस गए तुम्हारे ना लॉन्ग आंसर में, मतलब मान लो आठ फंस गए तो आठ पंचे चालीस, चालीस नंबर तो आपको यहीं से आ जाएंगे। सेक्शन बी में क्वेश्चन ईजी आता है, उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा गो थ्रू करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वहाँ पे क्वेश्चन पूरे सिलेबस से आता है। तो सेक्शन बी के लिए क्या करना है, सेक्शन बी के लिए आप पूरा पढ़ा है जो उसी पे ध्यान रहना है। सेक्शन बी में क्वेश्चन ईजी लेवल का होता है, तो सेक्शन बी के जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है चार पाँच सालों के, वो सारे सारे कर लो एक बार। मोस्ट ऑफ the probability है कि उन्हीं से या उन जैसा ही क्वेश्चन आएगा, कुछ नया सा नहीं आता है, हो जाता है सेक्शन बी के क्वेश्चन। सेक्शन ए आपको पता ही है, ठीक है, वो इजीली आप कर सकते हो, थोड़ा टाइम दोगे तो। सेक्शन सी ही आपको डिसाइडिंग फैक्टर होता है कि आपका नेट होगा या नहीं होगा। तो सेक्शन सी और सबसे टफ भी होता है, वहाँ पे क्वेश्चन बहुत डेप्थ से आ जाते हैं। तो सबसे ईजी तरीका है सेक्शन सी में मार्क्स लाने का कि आपने चालीस टॉपिक ढूंढ लिए, उनको पढ़ो, उन्हीं को बार बार रिवाइज करो। आठ से दस क्वेश्चन में गारंटी दे सकता हूँ उनसे फंस जाएंगे अगर आप पाँच साल के लास्ट ईयर के पाँच साल के क्वेश्चन पेपर में से वो टॉपिक ढूंढ के पढ़ रहे हो, ठीक है। तो हमारे सेक्शन सी में अगर पांच क्वेश्चन भी आ गए ना तो सेक्शन बी और सेक्शन ए को आप करके क्वालिफाई कर सकते हो, क्योंकि सेक्शन बी के क्वेश्चन ईजी लेवल के होते हैं, you can easily attempt and. क्या करना है आपको सेक्शन बी के लिए गो थ्रू करना है पूरा, मेन मेन पढ़ लो, mathematical, EMT, quantum, classical, इन्हीं से आता है सेक्शन बी में, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, और उससे ज़्यादा जो सॉलिड स्टेट है या एटॉमिक मॉलिक्यूलर फिजिक्स है, ठीक है, वहाँ से सेक्शन बी में बहुत ना के बराबर क्वेश्चन आते हैं। तो सारे क्वेश्चन इन्हीं से आते हैं, तो ये चार टॉपिक अच्छे से पढ़ लो और इनसे अपना सेक्शन बी कवर करो। सेक्शन सी के लिए मैंने आपको स्ट्रेटजी बताई है, तो अगर कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा। वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए। कोई भी अगर अपडेट आपको चाहिए तो you can feel free to connect with me. Thank you.